जब पैसे खर्च ही नहीं करने हैं तो फिर कमाये क्यों और ऐसे अमीरी का क्या फायदा नमस्कार दोस्तों रीडर्स बुक्षम में आपका फिर से स्वागत है ये सवाल हम सभी के मन में आ सकता है इस बात पर रॉबर्टिक यो साकी कहते हैं कि ये सिर्फ सोजकांतर है जो सबसे ज़ादा जरूरत है वहीं उल्टा जो मिडिल क्लास या गरीब आदमी है वो थोड़ा सा भी पैसा आने पर भी वो सबसे पहले अपना सौक पूरा करता है घर हीरे जर्री गाडियां कुछ भी खरिद लेता है अमीर आदमियों के पास ये सब होता है बस फर्क सिर्फ है कि वो उधार के दंदर में नहीं फसते हैं वो लोग जिनके पास पीडियों से पैसा है लंबे समय से अमीर हैं वो अपनी अर्निंग वाले कालम को सबसे पहले बनाते हैं उसे सिक्योर करते हैं उसके बाद उनके एसर्स वाले कालम से जो अंधनी होती है जो इंकम होती है उससे वो अपनी लक्जीरियस लाइफ जीते हैं, इंज्वाय करते हैं। गरीब और मिडल कलास आदमी अपनी खुन पसीने की कमाई और बच्चों कोई विरासत की कीमत पर ये चीजे खरीदता है। इसमें जरासी भी मेहनत नहीं लगी या जोखिन नहीं था क्योंकि वो पैसा अपनी सेविंग से नहीं बलकि एपोटमेट हाउस के इंकम से खरीदा था। पर इसके लिए उन्होंने चार साल तक इंतिजार किया। पर सबेर हो आदमी उस चीज से छेडने लगता है। उसका इंट्रेस्ट खत्म हो जाता है। उसको उसमें मज़ा नहीं आता क्योंकि उस चीज को खरीदने के लिए जो कर्ज लिया गया है वो उस आदमी के सर पे भार बन जाता है। अगर एक बार आप अपने बिजिनस को बनाने उसमें इनिवेस्ट करने का समय निकाल लेते हैं। तो फिर आप उसमें जादू की छड़ी भी खुमा सकते हैं। जो अमीरों का सबसे बड़ा राज है। यह राज अमीरों को भीड से अलग रखता है। या यूँ कहें कि भीड से आगे रखता है। जो अपने काम से काम रखते हैं। झाल झाल